Welcome to my channel tanuvegkitchen. Tanu kitchen में आज शेयर कर रहे हैं karonde ki launji बनाने की एक रेसिपी। बारिश के मौसम में karonda आसानी से मार्केट में मिल जाता है। ये एक विटामिन सी का अच्छा सोर्स है। करोंदे का चटपटा अचार भी बनाया जाता है। यहाँ मैंने गुड़ का उपयोग लौंजी बनाने में किया है क्योंकि गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, स्वास्थ्यवर्धक होता है। करोंदे का उपयोग हम अपने खाने में कई तरह से कर सकते हैं। हरी मिर्च और करोंदे की सब्जी बना सकते हैं। karonde ki launji बनाने के लिए मैंने यहाँ 100 ग्राम करोंदे लिए हैं। इसको मैंने पानी से धो लिया है और इसके डंठल निकाल दिए हैं और बीच में से चार टुकड़े कर लिए हैं और इसका बीज वाला भाग अलग कर दिया है। अगर इसमें बीज कड़ा है तो उसको निकाल देना है। इस तरह से सभी करोंदे काट कर रख लेने हैं। करोंदे में क्योंकि विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसको अपने खाने में शामिल करना चाहिए। किसी भी रूप में इसको अपनी सब्जी में या दाल में भी मिला सकते हैं। यहाँ मैंने karonde ki launji बनाई है जिसको मैंने गुड़ के साथ बनाया है। एक कढ़ाई मैंने गरम करने रख दी है। जब कढ़ाई गरम हो जाएगी तब उसमें एक चम्मच घी डाल दिया है। इसको आप तेल में भी बना सकते हैं। घी में बनी हुई लौंजी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उसमें एक चम्मच जीरा डाल देना है। जीरा जब अच्छे से चटकने लगेगा, अच्छी खुशबू आने लगेगी, जीरा भी ब्राउन हो जाएगा, तब इसमें जो हमने करोंदे काट कर रखे हुए हैं उनको इसमें डाल देना है और एक चम्मच से एक मिनट इसी तरह चलाते हुए भूनना है। एक मिनट भूनने के बाद करोंदे का कलर चेंज हो जाएगा और थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा। अब इसमें एक कप पानी डाल देना है और एक ढक्कन से ढककर मीडियम फ्लेम पर इसको बॉईल आने तक पकाना है। तीन से चार मिनट बाद ढक्कन उठाकर चेक करेंगे, करोंदे अच्छे से पक गए हैं, कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम मीठा करने के लिए गुड़ डालेंगे। गुड़ को मैंने पहले से पानी में भिगाकर छान कर रख लिया है। इसमें दो से तीन चम्मच गुड़ का सिरप डाल देंगे और एक चम्मच से मिक्स कर देंगे। जब गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब इसको दो मिनट और बॉईल करना है। अब ये अच्छे से उबल चुका है और इस तरह की कंसिस्टेंसी आ गई है। अगर इसे और थिक बनाना है तो पानी की मात्रा कम कर सकते हैं। अब इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच नमक डाल दिया है।
सभी मसालों को एक चम्मच से हिलाते हुए मिक्स करेंगे। दो हरी इलायची कूट कर डाल देंगे जिससे अच्छा फ्लेवर आता है। फ्लेम ऑफ करके ठंडा करके किसी कांच के बर्तन में रख लेंगे। तो आप भी बनाइए इस टेस्टी लौंजी को और मज़ा लीजिए करोंदे की लौंजी का। अगर मेरी किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। कमेंट्स करके अपने सुझाव ज़रूर दीजिए। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ऐसी ही नई नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए tanuvegkitchen। Thanks for watching.